नमस्कार शिक्षक साथियों, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय मुजफ्फरपुर की स्थापना शाखा की तरफ से यहाँ पर आपके कार्यालय आदेश जो है जारी किए गए हैं। इसमें आपका बोला गया कि BPSC TRE first और TRE टू में यहाँ पर जो कार्यरत शिक्षक हैं उनके यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स जमा करने को लेकर बोला गया है। उसी क्रम में यहाँ पर जो आपके विद्यालय अवर निरीक्षक, उसके साथ ही मुजफ्फरपुर के जितने भी आपके प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी हैं उनको यहाँ पर जो आपके जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना मुजफ्फरपुर के हैं तो उनके तरफ से ये जो आपका पत्र है वो यहाँ पर आपका प्रेषित जो है पक्का किया गया। आप यहाँ पर सब्जेक्ट में जो है वो देख सकते हैं, चाहे आपका आप यहाँ पर TRE first में हो या फिर आप यहाँ पर TRE टू या फिर जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट यानी पूरक परिणाम द्वारा पदस्थापित। ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो अन्य राज्य के अभ्यर्थी हैं उनके यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स को लेकर बोला गया, यानी कि आप यहाँ पर बिहार के मूल निवासी होंगे तो आप लोग के डॉक्यूमेंट्स जमा करने वगैरह को लेकर कोई अभी तक आपके जो कार्यालय आदेश है वो यहाँ पर आपके नहीं दिए गए। बस यहाँ पर जो अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं उनका यहाँ पर जो आपका डॉक्यूमेंट्स है, जो आप लोग का डॉक्यूमेंट्स जो आपका फोल्डर होता है उसको यहाँ पर उपलब्ध कराने को लेकर यहाँ पर आपके बोले गए हैं। प्रसंग में आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की तरफ से जो आप लोग का पंद्रह मई दो हज़ार चौबीस को जो आपका आदेश जारी किया गया था उसके बारे में यहाँ पर आपका बोला गया है। पंद्रह मई 2024 को वहीं आपका माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से आपका आदेश जारी किया गया था कि जो अदर स्टेट के अभ्यर्थी होंगे उनको किसी भी तरीके का जो आपका रिजर्वेशन है वो यहाँ पर आपका जो है वो नहीं मिलेगा। उसके साथ ही जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट है उनको भी यहाँ पर किसी भी तरीके का आपका आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। उसके साथ ही जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट है जिनका सीटेट में आपका पाँच प्रतिशत छूट वाला यानी आप यहाँ पर बयासी नंबर पर एलिजिबल हैं तो उसको लेकर भी आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से बोला गया था कि नहीं, यहाँ पर आपको भी पाँच परसेंट छूट नहीं मिलेगा। आप यदि अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं तो आप लोग का सीटेट में नंबर नब्बे नंबर होना चाहिए यानी साठ प्रतिशत होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। ऐसा आपका पंद्रह मई 2024 को माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से आपके जो आदेश हैं वो यहाँ पर आपके जो है वो दिए गए थे। तो उसी को लेकर यहाँ पर जो आपके प्रसंग है उसके बारे में यहाँ पर आपका मेंशन जो है पक्का किया गया है। अब यहाँ पर आप आगे जो है वो देखेंगे तो आगे आपका वहीं बोला गया कि आप अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं और आप यहाँ पर मुजफ्फरपुर ज़िले में जो है वो आप यहाँ पर जो है वो चयनित होकर आप यहाँ पर पदस्थापित हैं, यानी आपका पोस्टिंग मुजफ्फरपुर ज़िले में यहाँ पर आपका हुआ है। तो जो भी यहाँ पर आपके आदेश वगैरह दिए गए उसका यहाँ पर आपके अनुपालन करने को लेकर यहाँ पर आपके बोले गए TRE first या फिर TRE टू या फिर आप यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट के आधार पर आप यहाँ पर पदस्थापित हैं और आप यहाँ पर बिहार राज्य के मूल निवासी नहीं हैं। तो यहाँ पर जो आपके डॉक्यूमेंट्स है, डॉक्यूमेंट्स में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपका शैक्षणिक प्रमाण पत्र हो या फिर जो आपके प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र हो या फिर जो आपका विद्यालय पदस्थापन पत्र हो या फिर जो आपका योगदान पत्र हो, उसके साथ यहाँ पर जो आपका आधार कार्ड है, उसके साथ यहाँ पर जो आपका निवास प्रमाण पत्र है, ये सभी जो आपके डॉक्यूमेंट्स है उसे आप यहाँ पर स्व अभिप्रमाणित यानी सेल्फ अटेस्टेड करके जो आपका फोटो कॉपी होगा उस, उसको यहाँ पर जो आपके विद्यालय के एचएम होंगे उनको देंगे। उसके साथ ही जो आपके प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी होंगे उनके माध्यम से यहाँ पर आपका सत्यापित आपका किया जाएगा। सत्यापित करने के साथ ये जो आपका फोल्डर है कार्यालय में यहाँ पर आपका जो है वो तीन दिन के यहाँ पर समय जो है वो दिया गया कि तीन दिन के अंदर जो आपका कार्यालय होगा उसमें यहाँ पर आपके जमा जो है किए जाएंगे। देखिए इस डॉक्यूमेंट्स में बेसिकली जो आपका निवास प्रमाण पत्र है उसको लेकर आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज होंगे कि हम तो यहाँ पर अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं तो हम यहाँ पर जब फॉर्म सबमिट किए तो अदर स्टेट के अभ्यर्थियों का कोई आपका निवास प्रमाण पत्र लगा ही नहीं, तो फिर हम यहाँ पर कौन सा निवास प्रमाण पत्र जमा जो है वो करेंगे। तो देखिए बिल्कुल आप यहाँ पर सही बोले हैं, कोई आपका निवास प्रमाण पत्र नहीं लगाया था।
तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल मतलब बेसिकली यहाँ पर इससे भी आपका यहाँ पर मैनेज हो सकता है। जैसे आप लोग फॉर्म सबमिट किए थे तो फॉर्म सबमिट करते टाइम आपने एड्रेस तो कोई ना कोई फिल किया था और जो आपने एड्रेस फिल किया था वो तो आपका वहीं आपका निवास होता है, तो उसका कोई ना कोई आपके पास निवास प्रमाण पत्र होगा तो उससे यहाँ पर आपका मैनेज हो जाएगा। उसके साथ ही यदि यहाँ पर आपका आधार कार्ड आपका लिया जा रहा है तो जो आपका आधार कार्ड का पीछे वाला होता है तो उस पर भी आपके एड्रेस आपके दिए रहते हैं और जो आपका एड्रेस होता है वहीं यहाँ, यहाँ पर आपका निवास पर जो है आपका होगा, तो इससे भी आपके यहाँ पर मैनेज जो है आपके कर लिए जाएंगे। क्योंकि देखिए इसमें आपका कोई उतना जाँच को लेकर नहीं है कि आप अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं तो आपका जो निवास है वो यहाँ पर आपका जांच होगा, बस यही आपका प्रूफ हो गया कि आप अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं, बस इतना, क्योंकि यही तो आपका मेन जो है आपका जांच करना है। यदि आप बिहार के मूल निवासी होते तब ऐसे कंडीशन में जो आप लोग का निवास प्रमाण पत्र है वो यहाँ पर अच्छे तरीके से आपका जाँच जो है किया जाता है। बाकी इसके संदर्भ में जो आपके एच एम वगैरह होंगे तो वो यहाँ पर आपके डिटेल जो है वो दे देंगे। बाकी बेसिकली इतना भी आप यहाँ पर देते हैं तो आप यहाँ पर चल जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पर अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं, बस इतना ही जो शिक्षा विभाग है उनको यहाँ पर जो है वो छाटना है कि आप यहाँ पर बिहार के मूल निवासी नहीं हैं, आप यहाँ पर अदर स्टेट के जो है अभ्यर्थी हैं। तो आप इस चीज़ को लेकर ध्यान रखिएगा। तीन दिन का यहाँ पर जो समय है वो यहाँ पर जो आपके प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी हैं उनको यहाँ पर जो है दिया गया कि हर एक तरीके से जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं बिल्कुल यहाँ पर साफ सुथरा होना चाहिए और उसको आप सत्यापित अपने स्तर से कर लीजिएगा। और फिर सत्यापित करने के बाद ये जो आपका फोल्डर होगा कार्यालय में यहाँ पर जमा करने को लेकर यहाँ पर आपके बोले गए हैं। और यहाँ पर जो आपके विद्यालय के जो आपके प्रधानाध्यापक होंगे, जैसे आप लोग किसी विद्यालय में पोस्टिंग आप लोग का होगा तो आपका सभी डॉक्यूमेंट्स लेने के बाद, जमा करने के बाद, उसे सत्यापित करने के बाद, उसके साथ ही जो विद्यालय के एचएम होंगे एक शपथ पत्र जो है वो देंगे। और शपथ पत्र के साथ ही जो आप लोग का डॉक्यूमेंट्स होगा वो जो है आपके प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी जो आपके कार्यालय होता है वहाँ पर आपका जमा जो है किया जाएगा। बेसिकली शपथ यहाँ पर ये देना है कि हमारे विद्यालय में इतने ही जो है वो जो अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं वो इतना ही है, इसके अलावा हमारे विद्यालय में अदर स्टेट के जो है अभ्यर्थी नहीं है। या फिर मान लीजिए कोई आपका विद्यालय होगा जिसमें अदर स्टेट के अभ्यर्थी एक भी नहीं होंगे, तब ऐसे कंडीशन में भी जो आपके विद्यालय के एचएम होंगे उनको यहाँ पर शपथ पत्र देना होगा कि हमारे विद्यालय में एक भी जो है अदर स्टेट के अभ्यर्थी नहीं है। तो ये आपका बेसिकली जो आपके डॉक्यूमेंट्स है वो आपका यहाँ पर जमा करने को लेकर बोला गया। ये आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपके मुजफ्फरपुर जिला शिक्षा पदाधिकारी उनके तरफ से बोला गया है। बाकी दरभंगा के तरफ से भी आपका मतलब दरभंगा जिले में भी आप, आप लोग का पोस्टिंग होगा तो वहाँ पर भी इस तरीके से आपके डॉक्यूमेंट्स है वो यहाँ पर आपके जमा जो है कराए जा रहे हैं। तो इस तरीके से आप अपना डॉक्यूमेंट जमा कर लीजिएगा। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो टोटल आपके तीन पेज का जो आपका पीडीएफ है इसमें आप यहाँ पर जो है वो संलग्न किए गए हैं। तो इसमें वही जो आपका कार्यालय आदेश है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं उसी कार्यालय आदेश के बारे में आपके यहाँ पर मेंशन जो है पक्का किया गया है, जिसमें आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपका साफ तौर पर बोला गया कि राज्य के बाहर की जो महिला अभ्यर्थी हैं उनको यहाँ पर शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्णांक हेतु पाँच प्रतिशत का जो आपका छूट है वो यहाँ पर आपका जो है वो नहीं दिया जाएगा। यानी आप लोग का जो सीटेट में नंबर होना चाहिए वो यहाँ पर आपका साठ प्रतिशत आपका होना चाहिए, यानी नब्बे नंबर यहाँ पर आपका होना चाहिए। ऐसा आपके माध्यमिक शिक्षा निदेशक की तरफ से पंद्रह मई दो हज़ार चौबीस को ये आपका आदेश जो है वो जारी किया गया था। तो ये आपके मुजफ्फरपुर जिले की तरफ से अपडेट है। बाकी इसके संदर्भ में कोई आप लोग का डाउट या फिर कंफ्यूजन होगा तो कमेंट में आप जो है वो शेयर कर सकते हैं। बाकी अभी के लिए इतना ही अपडेट है। बाकी जैसे भी अन्य अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन होते हैं आप सभी लोग को पता है कि हम इस platform right to education india जो शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.